दोस्तों बदोस आथ आपका हमारी चलमें दोस्तों आज की वीडियो में हम जान करी दिने वाले हैं पेंशन के उपपर जिहां दोस्तों आप सभी लोगों को पेंशन मिल सकती हैं पाएगी अगर आप एक करेंगे चोटा सा काम जहां दोस्तों जैसे कि आप जानते ही थे कि पहले सभी लोगों को या सरकारी करमचारियों को पहले pension मिला करती थी लेकिन अब सरकारी करमचारियों के लिए भी pension बंद कर दी गई है पहले सरकारी करमचारियों के साथ साथ कुछ limited कंपनिया भी अपने करमचारियों के लिए pension की विवस्ता कर देती थी लेकिन अब अगर आपको pension चालू करवानी है तो आपको कुछ ना कुछ schemes के अंदर अपना निवेश करना पड़ता है तो दोस्तो आपको ये जानकर खुशी होगी कि बारत सरकार ने आपके लिए pension चालू करने के लिए एक scheme लागू की है जिसका नाम है अटल pension योजना इस बारे में आप जानते ही होंगे दोस्तो हमने इस topic के उपर पहले भी वीडियो बनाई थी आपको ये वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगी उसके अंदर हमने detail में आपको सारी चीज़े समझाई है दोस्तो आपने वहाँ पर हमसे बहुत सारे question पूछे थे अभी भी हमसे लोग question करते हैं उसके योजना से related तो इस वीडियो में हम आपके doubt clear करने ही कुछ करेंगे और यहाँ पर बताएंगे कि आपको कैसे 42 रुपे से लेकर 210 रुपे का मामूली से invest करने पर आप 1000, 2000, 3000, 4000 या 5000 जैसे भी आपको pension चाहिए आपके जरुरत के हिसाब से वैसी pension आप अपनी लागू करवा पाएंगे जब आप 60 साल के हो जाएंगे दोस्तो जैसे कि आप जानते ही कि pension हमें कम मिलती है 60 साल के बाद तो दोस्तो यहाँ पर invest जो आपको करना पड़ेगा 42 रुपे और मिलब अगर आपकी उमर जितनी कम होगी उतना ही कम आपको यहाँ पर निवेश करना पड़ेगा और maximum 210 यह 900 रुपे तक आपको invest करना पड़ेगा अगर आपकी उमर जादा है तो तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपको complete detail दूँगा आपको देखे सारी चीज़े मैं आपको बताऊंगा आपस request है इसको आप end तक देखे और इसको आप समझने की कोश्च कीजिए ठीक है यहाँ पर हम आपके सारे doubt clear करेंगे तो दोस्तो देखे इस योजना को कहाँ पर ले सकते हैं सबसे ज़्यादा लोग हमसे यही सोब question करते हैं तो इस योजना को चालू करने के लिए इस pension scheme को लेने के लिए आपको अपने bank के पास जाना पड़ेगा जिहां bank में जाने के बाद आपको वहाँ पर total pension योजना चाल चालू करवा पाएंगे ठीक है और उसके उपर आप से पूछा जाएगा कि आप कितनी pension चालू करवाना चाते हैं तो दोस्तो यह आपके उपर है कि आप 1000 पेंशन लेना चाते हैं 2, 3, 4 या 5,000 तक यहाँ पर pension आप अपनी चालू करवा सकते हैं अगर आपकी उमर 18 साल है त तो आपको यहाँ पर 210 रुपे हर महीने जमा करने पड़ेंगे या हर महीने आपकी 210 रुपे कटेंगे और जब आप 60 साल की हो जाएंगे तो आपको 5000 रुपे मासी की pension मिलनी शुरू हो जाएगे इसी तरह अगर आपकी उमर जादा है तो उसी हिसाब से आपको थोड़ा थो 20-30 रुपे की pension चालू करवा पाएंगे यहाँ पर आपको जितनी जदा उमर हो जाएगी उतना ही जाद आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा और जितनी जल्दी आप इस योजना में लागु करवा लेंगे उस योज़ना को उतना ही कम उतना ही जादा आपको यहाँ पर फ अगर उनका निधन हो जाता है, तो उनके नौमिनी, जो भी उनके नौमिनी होंगे, उनको सारा जो जमा पैसा है, वो रिटर्न कर दिया जाता है, और एक ही फैमिली में सारे लोग इस पेंशन को ले सकते हैं, इन पेंशन बलान को चालू कर सकते हैं, ऐसी कोई कंडिशन नहीं ये किसी family में सरिफ एक ही बंदा इसे ले सकता है, दोनो husband wife भी इसको चालू करवा सकते हैं, तो ये आपके लिए एक 10,000 का bonus हो जाएगा, अगर मालीजे दोनो husband wife ने ये योजना ले ली है, तो उनको जब वो 60 साल की हो जाएगे, तो उसके बाद दोनों की pension उनकी चालू हो जाएगी, तो दोस्तो ये है अटल pension योजना की एक छोटी सी जानकारी, अगर आपको इसकी deep जानकारी चाहिए, पूरी जानकारी चाहिए, तो हमारे चैनल पर आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी, आपको इसे भी जरूर देखिए, और इस योजना का लाब लीजिए, जितना जल्दी आप इस योजना में चालू करेंगी, शुरू करवाएंगी, उतना ही सादा आपको याप पर लाब मिलेगा, तो दोस्तों ये कैसी लगए आपको जानकारी, प्लीज हमें कमेंट करके बता है, अगर अच्छे लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के पर सब्सक्राइब के लाले शान पर टच करके, और उसके बाद गंटी के निशान पर जो टच कीजिए, ताकि आपको बरी बनाए हुई नहीं वीडियो लगाता मिलते रहें, आपको फ्री होता है, और आप इसे जाए से यादा फायदा उटा सकते हैं, तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद.